बहुत बड़ा क्वेश्चन कि साइंस कैसे पढ़ें और कहाँ से पढ़ें। वेल, यहाँ तो लिखा हुआ है Bihar Daroga 2021, बट ये वाली जो स्ट्रेटेजी है ये सिर्फ इसी में नहीं, बीपीएससी हो, अपकमिंग सीडीपीओ हो या फिर यूपीपीसीएस हो, कोई भी हो, सब में काम आने वाली है। ठीक है, देखिए आप सभी जानते हैं साइंस अभी कितना बड़ा मेजर फैक्टर बन गया है स्कोर करने के लिए। अभी के टाइम में कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो चार मेजर फैक्टर हमारे सामने है, जो बीपीएससी की बात कर लो, दरोगा की बात कर लो, सीडीपीओ, इन सब की बात कर लो, तो चार कौन कौन से मेजर फैक्टर या सब्जेक्ट बोल लीजिए। पहला तो है हिस्ट्री। हिस्ट्री मतलब तीनों आ गया, एंशिएंट, मॉडर्न, मेडाइवल तीनों आ गया। उसके बाद बात करते हैं करंट अफेयर्स, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। थर्ड फैक्टर जो आता है वो है साइंस, ठीक है। और फोर्थ फैक्टर, अगर आप बिहार से हैं तो बिहार स्पेशल आपको पढ़ना पड़ेगा, यूपी से हैं तो यूपी वाला पढ़ना पड़ेगा। तो ये चार फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी एग्जाम में। और करंट अफेयर्स और साइंस ये तो डिसाइसिव है, ये तो रोल डिसाइड करता है कि अगर इन दोनों सब्जेक्ट में आपका अच्छा पकड़ है तो आप लीड लेंगे या फिर रह जाएंगे, यही डिसाइड करता है। तो आज इसी के ऊपर बात करेंगे कैसे पढ़ना है, कौन सा किताब पढ़ना है और हमें साइंस के लिए कैसा स्ट्रेटेजी बनाना है। बहुत से क्वेश्चंस आ रहे थे बच्चों का, तो हम सोचे इसके ऊपर डेडिकेटली video बना दें ताकि आप सबका यहाँ पे क्वेश्चन जो है खत्म हो जाए। वेल हे गाइस, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं Mission Competition. तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भाई साइंस पढ़े तो पढ़े कैसे, कहां से पढ़े, है ना। साइंस कैसे पढ़े, कहां से पढ़े, क्या करें। देखिए साइंस का सिलेबस काफी वास्ट है, बहुत बड़ा एरिया कवर करता है। वैसे जनरल कंपटीशन में वैसा ज़्यादा अंदर घुस के तो क्वेश्चन नहीं पूछते हैं, लेकिन जितना भी क्वेश्चन पूछते हैं काफ़ी तरीके से पूछते हैं, जो कि हम नॉन टेक्निकल यानी नॉन साइंस वाले बच्चों के लिए, जो कॉमर्स और आर्ट्स के जो बैकग्राउंड के हैं उनके लिए ये एक बोलते हैं ना, मतलब सिर के ऊपर से बाउंस करने वाला चीज़ होता है, ठीक है। लेकिन इसको फिर भी बच्चे कंप्लीट करते हैं और अच्छे इसमें स्कोर करते हैं, ठीक है। आप लोगों के पास हिस्ट्री और क्राउन होगा ही, आप सभी पढ़ते हो हिस्ट्री और क्राउन। कभी हिस्ट्री और क्राउन का साइंस वाला पोर्शन पीछे पलट के देखा है आपने? I hope देखा होगा। उसको जब आपने देखा है तो उसमें देखते होंगे कि जैसे क्राउन में ही, मैं तो इस इस वाले सेक्शन में, मैं साइंस के सेक्शन में मैं क्राउन को लूसेंट से एक पॉइंट ऊपर रखूंगा, बस एक पॉइंट, क्योंकि इसमें जो है ना थोड़ा अच्छे से डिटेल में तरीके से चीज़ों को दिया हुआ है। लूसेंट में भी है, लेकिन लूसेंट में more of the less facts पे ज़्यादा ध्यान दिया है, क्राउन में उससे एक परसेंट ज़्यादा जो है यहाँ पे थ्योरी पे ध्यान दिया है। लेकिन मेरे दोस्त, थ्योरी समझ में आता है नहीं ना? रीजन है भाई, अपना तो बैकग्राउंड ही नहीं रहा है साइंस का, कैसे समझ में आएगा, कैसे समझ में आएगा? अपना तो बैकग्राउंड का, अपना तो साइंस का बैकग्राउंड ही नहीं रहा है। अब भाई आइसोटोप में समस्थानिक क्या होता है, आता है समझ में? परमाणु संख्या कितना रहेगा उसमें, है? क्वथनांक क्या है, द्रवांक क्या है, आता है समझ में?
देखो, मैं ये नहीं बोल रहा हूं नहीं समझ में आता है तो आप बेवकूफ हो, नहीं। रीजन बस इसका है, अपने आप को आप लोग डीमोटिवेट ना करें, अपने आप को परेशान ना करें। नहीं समझ में आने का यही रीजन है। हमने टेंथ के बाद से, ठीक है, टेंथ में तो सबको कंपलसरी है साइंस पढ़ना ही है, जैसे जैसे सभी पास हो जाते हैं, लेकिन टेंथ के बाद से आपने साइंस छुआ ही नहीं है। और एक्चुअल जो एग्जाम में जो साइंस पूछते हैं, वैसे तो लोग बोलते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम वाले ही बोलते हैं कि हम नाइन टेंथ का आपसे बेसिक साइंस पूछ रहे हैं। तो अगर आपने क्लास नाइन टेंथ में भी तरीके से साइंस पढ़ा है तो आप वो समझ जाएंगे, लेकिन पढ़ते तो है नहीं सभी, तो समझें कैसे। अब इसके लिए क्या करें, कुछ ना कुछ तो उपाय होगा, बेशक उपाय है। मैं इस चीज़ को फॉलो करता हूं और मैं पर्सनली ये बिलीव करता हूं, अगर आप वो फॉलो करें तो आपका भी साइंस सही होगा, आप भी स्कोर अच्छा करेंगे। देखिए, आपको मैं सिर्फ दो बुक रेफर करूंगा साइंस के लिए, बस दो बुक, और बेहतरीन किताब है एंड मोर देन इनफ ये किताब रहेगी। फर्स्ट बुक देखिए, मैं फर्स्ट इसलिए बोल रहा हूं, सबसे पहले आपको यही उठाना है, सबसे पहले घटना चक्र। देखिए 2019 का वर्जन है मेरे पास, ठीक है, आप जाएं मार्केट में 2021 का भी वर्जन आ चुका है, उसको आप लें। घटना चक्र में खासियत क्या है, देखिए, ये तो सबसे पहली बात यह है कि ये सारे के सारे जो ना पीसीएस लेवल के एग्जाम्स के ग्रेड ए एग्जाम के क्वेश्चन से पूछे जाते हैं, ये तो एक खासियत है ही। दूसरा इसमें खासियत ये है कि इसमें जो भी क्वेश्चन होते हैं प्रीवियस पूछे एग्जाम में पूछे गए ही क्वेश्चन होते हैं इसमें, ठीक है। एग्जाम्पल दिखाता हूं, यहां पे देखिए, जैसे यहां पे एक क्वेश्चन है, है ना, ये क्वेश्चन पढ़िए, यहाँ पे एक क्वेश्चन है, आकाश का नीला रंग इस कारण होता है, क्या है, तो प्रकाश का प्रकीर्णन, ठीक है। देखिए यहाँ यूपीपीसीएस प्री री एग्जाम 2015 में ये पूछा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ इसी तरह है, इस एक तो इसका आपने खूबसूरती देखा कि ये पूछा हुआ क्वेश्चन पूछता है। दूसरा इसमें देखिए हर एक क्वेश्चन के नीचे छोटा सा नोट्स दे देता है, जो कि उस क्वेश्चन का बैकग्राउंड समझने में काफी मदद ये करता है, ये उस क्वेश्चन का बैकग्राउंड समझने में काफी मदद करता है। इसकी एक और खासियत है, क्या खासियत है, देखो इसमें रैंडमली कहीं से क्वेश्चन नहीं पूछता है, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देता है, बट यहाँ पे देखो हर एक पोर्शन का फिजिक्स यानी भौतिक विज्ञान, रसायन यानी केमिस्ट्री और जीव विज्ञान यानी कि बायोलॉजी, देखिए तीनों सेक्शन यहाँ बना दिया है और हर एक सेक्शन से, हर एक चैप्टर से, हर एक टॉपिक से यहाँ पे क्वेश्चंस आपको दिए गए हैं। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एक चैप्टर हर एक टॉपिक से यहाँ पे क्वेश्चंस आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। तो आप इसको जो है एज अ बुक एक टॉपिक वाइज चैप्टर वाइज भी करने के लिए आप ले सकते हैं। इसमें सिर्फ और सिर्फ एमसीक्यूज है और उसके नीचे उससे रिलेटेड टॉपिक्स का सोल्यूशन दिया हुआ है, तो आप जब पढ़ेंगे तो इसका डायमेंशन आपको बहुत सारा कवर होगा। तो घटना चक्र के बारे में आपने तो समझ लिया, घटना चक्र क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसमें टॉपिक वाइज सारे के सारे दिए हुए हैं। आई होप अगर आपने घटना चक्र देखा होगा तो आपको वो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। लेकिन एक चीज़ समझ लीजिए, यहाँ पे आपको एसएससी वाला घटना चक्र नहीं लेना है, आपको घटना चक्र लेना है पीसीएस वाला जो पूछा जाता है, ठीक है। बहुत बेहतरीन किताब है, बेहतरीन वो इसलिए, एक तो देखिए एमसीक्यूज है लेकिन सारे चैप्टर वाइज दिए हुए हैं एमसीक्यूज, यानी प्रकाश, विवर्तनी, उसके बाद वांशिकी, मतलब ऐसे करके सारे टॉपिक वाइज बनाए हुए हैं। और उस टॉपिक वाइज उस टॉपिक से जो पर्टिकुलर एग्जाम में, किसी एग्जाम में और क्वेश्चन आया हुआ है वो सारे उसमें दिए हुए हैं। और उस क्वेश्चन के नीचे सोल्यूशन यानी टॉपिक के नीचे छोटा सा नोट्स भी दिया हुआ है जो कि पढ़ के आप उसको और अच्छे से क्लियर कर सकते हैं। फर्स्ट बुक है, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है नॉन टेक्निकल नॉन साइंस वाले बैकग्राउंड हम जैसे स्टूडेंट्स के लिए। अब जब आप ये कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है, ये इसलिए क्योंकि ये टॉपिक वाइज है, चैप्टर वाइज है, बिल्कुल एक बुक के जैसे है, इसको आप अच्छे से कीजिए। ये जब आप कर लीजिएगा, ये लगाने के बाद आपको आना है स्पीडी पे। स्पीडी देखिए, ये स्पीडी मेरे पास पुराना वाला है, ठीक है, अभी तो काफ़ी अपग्रेडेड आ गया। देखिए मेरे पास ये 625 सेट वाला ही है, लेकिन अभी काफ़ी अपग्रेडेड आ गया, हम नया वाला मार्केट से ले सकते हैं। इसमें जो है देखिए, बुक में पूरा बुक आपको नहीं पढ़ना है, इसमें इसमें क्या पढ़ना है वो जब आप पढ़ लेंगे तो आपको सेट प्रैक्टिस करने के लिए कुछ तो चाहिए, अपने आप को चेक करने के लिए कुछ तो चाहिए। तो आपको ये एक तरीके से साइंस का सेट प्रैक्टिस करवाएगा। कैसे करवाएगा, जब ये स्पीडी लोगे आप, इसको जब पीछे पलटोगे ना, देखिए जब आप पीछे पलट के यहाँ देखिए टेस्ट पेपर सब दिया हुआ है, ठीक है, टेस्ट पेपर 17 16 आप देख रहे हैं, यहाँ पे आपको ये सारे टेस्ट पेपर लगाने हैं। ये जब आप टेस्ट पेपर लगाएंगे, ये सारे टेस्ट पेपर इसमें दिए हुए हैं, पूछे हुए भी हैं, नए भी हैं, तो आपको खुद ब खुद ये रियलाइज होगा कि हमने जो पढ़ा है ना, जो घटना चक्र पढ़ा है और उसके बाद जो हम ये कर रहे हैं, बहुत हमको काम आ रहा है। आप ये दो चीज़ करिए, साइंस का आपका सारा प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व होगा। I hope ये वीडियो में आपके सारे के सारे क्वेश्चंस का आंसर मिल गया होगा। आपको और भी कुछ क्वेरी है नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताएं। ये वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट करके हमें जरूर बताएं। नए लोग हैं सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर कर दें मेरे भाई, लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Till then take care, bye bye and God bless you all.